आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके और हमारे चैनल हेल्प और CUET preparation पे। तो यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ Pondicherry University का जो थर्ड सिलेक्शन लिस्ट आने वाला है वो कब आने वाला है और इसका जो कट ऑफ होगा वो कितना लो होगा, जो second merit list selection list जो आया हुआ है उससे कितना कम होने वाला है। तो यहाँ पे मैं इस वीडियो में इसके बारे में मैं आपको अच्छे से समझाने वाला हूँ। सो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें। बहुत लोगों का मैंने ट्रेंड देखा है कि बहुत लोगों का एडमिशन हो चुका है अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में और उनका एडमिशन हो चुका है, तो इस वजह से वे चैनल को अनसब्सक्राइब कर दे रहे हैं। प्लीज़ ऐसा ना करें। आपको, आप लोग अगर ऐसा करेंगे तो जो यूट्यूबर्स आपकी जो हेल्प कर रहे हैं, जो एवरेज सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के बारे में जो वीडियोस बना रहे हैं, वो हो सकता है कि बनाना बंद कर दे, इससे आपका ज़्यादा घाटा होगा। यहाँ पे मैं आपसे बस यही कहना चाहूँगा कि प्लीज़ आप लोग चैनल को अनसब्सक्राइब ना करें। यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट आपको हमेशा मिलती रहेगी, जैसा कि आप लोग पिछले दो तीन महीने से देख रहे हैं। मैं CUET PG से रिलेटेड हर छोटी बड़ी अपडेट आपको देता हूँ, सो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। तो यहाँ पे मैं आपको कट ऑफ के बारे में बताऊँगा और एक और बात है कि सबसे कम कट ऑफ आपका जो होगा वो थर्ड सिलेक्शन लिस्ट में ही होगा। यहाँ पे बहुत ज़्यादा नंबर आपका कम होगा और बहुत सारे सब्जेक्ट में तो इतना कम नंबर हो जाएगा कि कैंडिडेट ही नहीं मिलेंगे। जितने कैंडिडेट ने रजिस्ट्रेशन किया है मे भी सभी कैंडिडेट को बुलाया जा सकता है। तो यहाँ पे मैं एनालिसिस करूँगा और सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा कि जो इसका थर्ड सिलेक्शन लिस्ट है वो कब जारी होने वाला है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो इसका थर्ड सिलेक्शन लिस्ट है वो आपका दो दिसंबर को जारी होगा और इसका जो पेमेंट करने का लास्ट डेट होगा वो छः दिसंबर से होने वाला है। बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि जो इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो कब से होगा। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम आपका एडमिशन ख़त्म होने के बाद शुरू होगा और जो आपके क्लासेस होंगे वो जल्दी ही यहाँ पे स्टार्ट होगा। इसका कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जैसे ही आएगा मैं आपको आगे का अपडेट दूंगा। यहाँ पे जितना भी अपडेट है मैं आपको दे रहा हूँ। यहाँ पे आप लोग का जो थर्ड सिलेक्शन लिस्ट है वो आपका दो दिसंबर को जारी होगा और इसका पेमेंट करने का जो लास्ट डेट होगा वो छः तारीख तक होगा। और चलिए इसके कट ऑफ पे हम लोग अब चर्चा करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं जैसा कि मैं Pondicherry University का पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज का प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट टू और यहाँ मास्टर ऑफ आर्ट्स एंथ्रोपोलॉजी का ये है। और यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि जो कट ऑफ है वो पिछली बार के तुलना में काफ़ी कम हुआ है, लगभग थर्टी मार्क्स का अंतर आया है जनरल कैटेगरी में और भी कैटेगरीज में काफ़ी अंतर आया है। यहाँ पे देख सकते हैं उन्नीस मार्क्स वाले का एक सौ सत्तर है, यानी कि लगभग तीन से चार कैंडिडेट हैं जो इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं लिए हैं जनरल कैटेगरी में, तो इनकी सीटें खाली रह गई और इस वजह से उन्नीस रैंक वाले को भी यानी कि नाइनटीन रैंक वाले को भी मौका मिल गया।
यहाँ पे अगर हम आगे के बारे में बात करें अलग अलग कैटेगरी का, जैसे कि ओबीसी में आप देख सकते हैं सिर्फ 86 मार्क्स पे ही कैंडिडेट को उठा लिया गया है, यानी कि कैंडिडेट का एडमिशन होगा जिसने भी अप्लाई किया है निकिता सिंह का। और और भी आप देखेंगे कि 25 मार्क्स वाले का भी इस सब्जेक्ट में एडमिशन मिला हुआ है। तो यहाँ पे आपका होने वाला क्या है मैं आपको बताना चाहूँगा। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं बहुत कम कम नंबर पे भी बहुत सारे कैंडिडेट को लिया गया है। तो ऐसा होने वाला है कि आपका जो स्कोर होने वाला है वो बहुत कम चला जाएगा। इस सब्जेक्ट में तो मुझे अनुमान है कि सीट खाली रहेगा अंत तक और जितने भी कैंडिडेट ने रजिस्ट्रेशन किया है सबका एडमिशन हो जाएगा। बहुत सारे सब्जेक्ट में जैसे कि इकोनॉमिक्स हो गया, इन सब सब्जेक्ट में मैं भी थोड़ा मुश्किल है क्योंकि जो प्रमुख सब्जेक्ट होते हैं एम ए इकोनॉमिक्स का और ये जो सब्जेक्ट है एंथ्रोपोलॉजी का, इसमें कैंडिडेट कुछ कम एडमिशन लेते हैं। लेकिन बहुत सारे सब्जेक्ट में आपको देखने को मिलेगा अलग अलग कैटेगरीज में, खास खास करके एस सी एस टी के बारे में अगर मैं बात करूँ तो बहुत ज़्यादा अंतर देखने को मिलेगा और मे भी हो सकता है कि सीट ही खाली चली जाए और बहुत सारी सीट पे तो कैंडिडेट ही नहीं मिलेंगे, ऐसा होने वाला है। तो अगर आपका मार्क्स कितना भी कम है तो आपको दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। मे भी यहाँ पे होगा कि बहुत सारी सीटें थर्ड सिलेक्शन लिस्ट के बाद भी खाली रहेंगी और उसके बाद यहाँ पे ओपन काउंसलिंग भी कराना पड़ जाए। सो इस वीडियो में बस इतना ही। यहाँ पे मैंने आपको बताया कि जो अनुमानित, जो मेरा अनुमान है कि इसका जो थर्ड सिलेक्शन लिस्ट आएगा उसमें बहुत ज़्यादा कम आपका कट ऑफ देखने को मिलेगा। सो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद। Thank you.